ipl 2022 के सीजन में rishabh pant की कप्तानी वाली दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने जीत के साथ शुरुआत की थी, लेकिन अब ये टीम जीत की पटरी से उतरती नजर आ रही है। टीम को पिछले दो मैचों में लगातार हार का सामना करना पड़ा है। तीन मैच में जीत के साथ दिल्ली टीम पॉइंट टेबल में सातवें नंबर पर है। दिल्ली कैपिटल्स को अपने तीसरे मैच में गुरुवार को लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ करारी हार झेलनी पड़ी। मैच में टॉस हारकर दिल्ली ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन विकेट पर एक सौ उनचास रन बनाए थे। जवाब में kl rahul की कप्तानी वाली लखनऊ टीम ने चार विकेट गंवाकर एक सौ पचपन रन बनाते हुए मैच अपने नाम कर लिया। फिलहाल मैच काफ़ी रोमांच था जो आखिरी ओवर तक चला। वहीं मैच के बाद rishabh pant हार की वजह और कमियों को बताया। उन्होंने कहा, जब ओस इस तरह से होती है तो आप शिकायत नहीं कर सकते हैं। बैटिंग की बात करें तो इसमें हमने 10-15 रन कम बनाए। आखिर में aveshkhan और jasonholder ने मैच शानदार तरीके से संभाला था, उन्हें क्रेडिट मिलना चाहिए। rishabh pant ने बताया कि दूसरी पारी शुरू होने से पहले उनकी टीम ने आखिरी ओवर तक लड़ने की बात कही थी। दिल्ली के कप्तान ने कहा कि हम बीसवें ओवर की आखिरी बाल तक 100% देने की बात कर रहे थे। पावर प्ले तक सब ठीक था, हमें कोई विकेट नहीं मिला। मिडिल ओवर्स में हमारी स्पिन गेंदबाजी भी अच्छी रही थी, लेकिन आखिर में 10-15 रन की कमी महसूस हुई। वहीं लखनऊ टीम के कप्तान kl rahul का मानना है कि जीत के बावजूद उनकी टीम को कुछ सुधार करने की ज़रूरत है। मैच के बाद राहुल ने कहा कि मेरा मानना है कि हमने गेंदबाजी में बेहतर शानदार काम किया है। पावर प्ले की बात करें तो यहाँ हमें अब भी इस पर काम करने की ज़रूरत है। हालांकि कई बार ऐसे पावर प्ले भी हो जाते हैं। इन सब के बावजूद हमने चीज़ों को ठीक से संभाला और बेहतर गेंदबाजी की। वहीं मैच में खास बात यह रही कि एक तरफ पृथ्वी शॉ रन बरसा रहे थे तो वहीं नॉन स्ट्राइकर एंड पर खड़े डेविड वार्नर रनों के लिए संघर्ष कर रहे थे। अगर पृथ्वी शॉ की बात करें तो इस सीजन में वो पहली बार इतने फॉर्म में दिखे। सिर्फ 34 बॉल में 61 रन बनाने वाले पृथ्वी शॉ ने अपनी पारी में 9 चौके और 2 छक्के लगाए। इस दौरान पृथ्वी शॉ का स्ट्राइक रेट करीब 170 के आसपास रहा। पृथ्वी शॉ की पारी कितनी तूफानी थी ये इसी बात से पता लगता है कि उनके और डेविड वार्नर के बीच 67 रनों की पार्टनरशिप हुई, जिसमें से 61 रन पृथ्वी शॉ ने बनाए थे, जबकि डेविड वार्नर ने सिर्फ 11 बॉल में 4 रन ही बना पाए थे। Desk report, DK news.